हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है transportation problem का अनबैलेंस दिया हो Vogel approximation method में कैसे निकालते हैं। हमें क्वेश्चन में दे रखा है मेल्स फर्नेंसिस, सप्लाई दिया है, सप्लाई का टोटल थर्टी फोर दिया है, डिमांड दिया है, डिमांड का टोटल थर्टी दिया है। तो ये अनबैलेंस्ड है, तो इसे बैलेंस करने के लिए हम यहाँ डमी बना लेंगे, क्योंकि हमें डिमांड में फोर की जरूरत है थर्टी फोर बनाने के लिए, तो हमारा डमी यहाँ बनेगा। सोल्यूशन ले लेंगे। सोल्यूशन में हमने डमी बना लिया है। सप्लाई, सप्लाई का टोटल कितना है थर्टी फोर, डिमांड है, डिमांड का टोटल है थर्टी, तो यहाँ हम फोर ऐड करेंगे थर्टी में तो हमारा थर्टी फोर बन जाएगा। अब डमी जो है, डमी जो वैल्यू जो होती है वो क्या होती है ज़ीरो, तो ज़ीरो ले लेंगे। अब हमारा वैम मेथड में पहला स्टेप क्या आता है, यूनिट पेनल्टीज बनाते हैं हम। यहाँ यूनिट पेनल्टीज बना ली हमने, यहाँ बना ली यूनिट पेनल्टीज। अब यहाँ पे सप्लाई और जो डिमांड है वो हमारा बैलेंस हो चुका है। अब हम वैम मेथड लगाएंगे। सबसे पहले फर्स्ट रो लेंगे। फर्स्ट रो में दो स्मॉलर वैल्यू देखेंगे, तो दो स्मॉलर वैल्यू में जो हमारी डमी वाली वैल्यू है वो भी हम लेंगे इसमें। तो एक तो ज़ीरो है स्मॉल वैल्यू और एक टू है, ठीक है। टू और ज़ीरो को माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा टू। नेक्स्ट रो, यहाँ पे स्मॉल वैल्यू वन और ज़ीरो है तो माइनस करेंगे आ जाएगा वन। यहाँ पे दो स्मॉल वैल्यू कौन सी है, थ्री और ज़ीरो, तो माइनस करेंगे थ्री माइनस ज़ीरो थ्री आ जाएगा। ये आ गया रो करके। अब कॉलम्स करेंगे। कॉलम में दो वैल्यू कौन सी है स्मॉल, फाइव और फोर है, फाइव में से फोर माइनस वन, यहाँ पे फोर और टू है, फोर में से टू गया टू, यहाँ पे फोर और थ्री है, फोर में से थ्री माइनस किया वन, यहाँ पे टू और टू है, टू में से टू माइनस किया ज़ीरो, यहाँ पे थ्री में से वन माइनस किया टू, यहाँ पे ज़ीरो ही है तो ज़ीरो माइनस ज़ीरो क्या हो जाएगा ज़ीरो। अब, अब जो हमने ये निकाले इसमें से सबसे यूनिट पेनल्टीज निकाली, मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है, सबसे मैक्सिमम वैल्यू देखेंगे तो यहाँ पे क्या है थ्री है हमारी मैक्सिमम वैल्यू, थ्री ले लेंगे। थ्री में जो ये रो है इस रो में सबसे स्मॉलर वैल्यू कौन सी है वो लेंगे। सबसे स्मॉलर वैल्यू है ज़ीरो, ज़ीरो लेंगे। ज़ीरो में सप्लाई हमारा फोर्टीन, डिमांड है फोर, इनमें से स्मॉलर वैल्यू कौन सी है फोर, तो फोर ले लेंगे। अब फोर लिया तो फोर माइनस फोर ज़ीरो हो जाएगा, फोर्टीन माइनस फोर टेन हो जाएगा, ये ज़ीरो हो गया तो ये कॉलम कट जाएगा हमारा।
अब नेक्स्ट ये बची है हमारी वैल्यू, फिर से हम दो स्मॉलर वैल्यू लेंगे। यहाँ पे दो स्मॉलर वैल्यू क्या है, two two, two minus two क्या हो जाएगा, ज़ीरो। यहाँ पे टू और वन है, टू माइनस वन वन। यहाँ पे फोर और थ्री है, फोर में से थ्री माइनस वन, ये आ गया। अब कॉलम, कॉलम में वही आ जाएगा हमारे same, one two one zero two. ये कट गई है तो ये डैश कर देंगे हम। अब फिर से इसमें से सबसे सेकंड वाले में सबसे मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है, सबसे मैक्सिमम है टू, तो टू यहाँ पे दो जगह है तो कोई भी ले सकते हैं, ये वाला ले लेती हूँ मैं। अब इसमें ये कॉलम आ गया, इस कॉलम में सबसे स्मॉलर वैल्यू कौन सी है, वन है, वन लेंगे। वन में सप्लाई है ट्वेल्व, डिमांड है एट, इनमें से स्मॉलर वैल्यू कौन सी है, एट, एट ले लेंगे। Eight minus eight zero, twelve minus eight आ जाएगा हमारा फोर। ये ज़ीरो आ गया, ये कॉलम कट जाएगा। अब हमारे पास ये वैल्यू बची है, फिर से दो स्मॉल वैल्यू लेंगे, टू और टू है, टू में से टू माइनस ज़ीरो, यहाँ पे दो स्मॉल वैल्यू फोर और टू है, टू आ जाएगा। यहाँ पे फाइव और फोर है, फाइव में से फोर माइनस वन। अब ये कॉलम लेंगे, कॉलम में दो स्मॉलर वैल्यू वही आएगा हमारा, वन आ जाएगा, यहाँ पे टू आ जाएगा, यहाँ वन, यहाँ ज़ीरो। ये कट गई है तो ये डैश हो जाएगा, ये भी कट गया है तो ये डैश हो जाएगा। अब, अब थर्ड वाले में यूनिट पेनल्टीज में सबसे मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है, टू है, तो हम ये इन दोनों टू सेम है तो हम कौन सा लेते हैं, ये हम नीचे वाला लेते हैं हमेशा, अगर सेम हो तो ये नीचे वाला टू लेंगे हम, तो ये लेंगे, तो इससे ये कॉलम ले लेंगे। इस कॉलम में सबसे स्मॉलर वैल्यू क्या है हमारी, टू है। टू में सप्लाई क्या है, एट, डिमांड है फोर, इनमें से स्मॉलर वैल्यू क्या है, फोर, फोर ले लेंगे। Four minus four zero, eight minus four four, ये ज़ीरो हो गया तो ये कॉलम कट जाएगा। अब हमारे पास ये वैल्यूज बची है, इसमें से दो स्मॉलर वैल्यू क्या आ जाएगा, थ्री और टू है, थ्री माइनस टू वन, यहाँ पे फाइव और टू है, फाइव में से टू माइनस थ्री, यहाँ पे सिक्स और फोर है, सिक्स में से फोर माइनस करेंगे टू, अब हम ये, ये हमने रोज़ का कर लिया, अब कॉलम का करेंगे। कॉलम में यहाँ दो स्मॉलर वैल्यू फाइव और फोर है, वन आ जाएगा, ये कट गई है, ये डैश आ जाएगा, ये वन आ जाएगा, ये ज़ीरो आ जाएगा, ये कट गई है, ये डैश आ जाएगा, ये डैश आ जाएगा। अब इसमें से फोर्थ वाले में सबसे मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है, थ्री है, थ्री ले लेंगे। थ्री में ये रो आ जाएगा, इस रो में सबसे स्मॉलर वैल्यू कौन सी है, ये तीन, दो तीन बचे हमारे पास वैल्यूज़, इसमें टू है, टू में सप्लाई है फोर, डिमांड है एट, इसमें स्मॉलर वैल्यू क्या है फोर, फोर ले लेंगे, four minus four zero, eight minus four four, ये ज़ीरो हो गया तो ये रो कट जाएगी। अब हमारे पास जो वैल्यूज़ बची हैं, फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में दो स्मॉलर वैल्यू कौन सी है, थ्री और two, three minus two one हो जाएगा, ये कट गई है पूरी, ये डैश हो जाएगा। यहाँ पे दो स्मॉलर वैल्यू क्या है, सिक्स और फोर, सिक्स में से फोर माइनस करेंगे टू आ जाएगा। अब यहाँ पे कॉलम में करेंगे तो ये कट गया है तो ये दो वैल्यू बची है, सिक्स माइनस फोर क्या हो जाएगा टू, फिफ्थ बनाएंगे टू, ये कट गई है तो ये डैश हो जाएगा। यहाँ पे दो वैल्यूज़ कौन सी है, फोर और थ्री है, फोर में से थ्री माइनस वन, यहाँ पे सेवन और टू बची है, सेवन में से टू माइनस करेंगे फाइव आ जाएगा, ये कट गया है डैश हो जाएगा, ये कट गया है डैश हो जाएगा। अब फिफ्थ वाले में सबसे मैक्सिमम वैल्यू देखेंगे, सबसे मैक्सिमम वैल्यू फिफ्थ वाले में क्या है, फाइव है, तो फाइव ले लेंगे। अब फाइव में हमारे ये कॉलम आता है, इसमें स्मॉलर वैल्यू कौन सी है, टू है, टू में सप्लाई है फोर, डिमांड है फोर, तो फोर ले लेंगे। अब फोर माइनस फोर ज़ीरो हो जाएगा, फोर माइनस फोर ज़ीरो हो जाएगा, ये ज़ीरो हो गया, ये कॉलम कट जाएगा, ये ज़ीरो हो गया, ये रो कट जाएगी। अब हमारे पास सिर्फ सारी वैल्यूज़ कट गई है हमारे पास। अब हमारे पास सिर्फ दो वैल्यूज़ बची है, सिक्स और फोर। इसमें से स्मॉलर वैल्यू कौन सी है, फोर है, फोर ले लेंगे। फोर में सप्लाई है टेन, डिमांड है सिक्स, इनमें से स्मॉलर वैल्यू कौन सी है, सिक्स, सिक्स लेंगे। अब सिक्स माइनस सिक्स ज़ीरो हो जाएगा, टेन माइनस सिक्स क्या हो जाएगा, फोर, ये ज़ीरो हो गया तो ये कॉलम कट गया। अब हमारे पास लास्ट सिक्स वैल्यू बची है, सिक्स में सप्लाई है फोर, डिमांड है फोर, फोर ले लेंगे, four minus four zero, four minus four zero. अब हमारे पास ये सारे कट गए हैं। अब हम टोटल ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट निकाल लेंगे वैम मेथड से। Total transportation कॉस्ट इक्वल टू सबसे पहले टू इंटू फोर, फिर next two into four, next two into four, one into eight, six into four, four into six, zero into four, four into six, zero into four. हम मल्टीप्लाई कर लेंगे, four into two eight, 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 six four twenty four, six four जा twenty four, zero into four zero, ये आ गया। अब इन सबको प्लस कर लेंगे, प्लस करके हमारे पास आ जाएगा एट्टी। एट्टी जो है हमारी टोटल ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आ जाएगी वैम मेथड से, अगर हमें अनबैलेंस दिया हो।